हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और स्वागत है आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorials में। और फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे प्राचीन काल की शिक्षा, मतलब प्राचीन काल में कैसे कैसे शिक्षाएँ दी जाती थीं। तो प्राचीन काल में सबसे पहले आता है वैदिक काल। तो वैदिक काल जो है ये सबसे पहले आप ये जानिए कि वैदिक काल जो है ये रटने पर बल देता था। बात करें अगर शिक्षा संस्कार की, तो इसमें जो है ये दो शिक्षा संस्कार थे, विद्या आरंभ और उपनयन संस्कार। विद्या आरंभ जो है ये बच्चों का पाँच वर्ष में शुरू होता था। और बात करें अगर उपनयन संस्कार की, तो इसमें तीन टाइप के थे। पहला आठ वर्ष था, दूसरा दस वर्ष था और तीसरा बारह वर्ष था। मतलब ये था कि उस टाइम जैसे अगर ब्राह्मण का बालक है तो वो आठ वर्ष का हो जाएगा तो उसे उपनयन संस्कार दिया जाता था। अगर बच्चा दस, अगर वो क्षत्रिय बालक है और वो दस वर्ष का हो जाता है तब उसे उपनयन संस्कार दिया जाता था। बात करें अगर वैश्य की, तो वैश्यों को वैश्य बाल, वैश्य लोग जो थे उनको बारह वर्ष हो जाने के पश्चात शिक्षा दी जाती थी। मतलब कि पाँच वर्ष से उनका विद्या आरंभ होता था, पाँच से लेके आठ मतलब तीन वर्ष बाद ब्राह्मणों का होता था और दस वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद जो है दस वर्ष में क्षत्रियों को दी जाती थी उपनयन संस्कार, और सात वर्ष बाद मतलब बारह वर्ष की आयु में वैश्य लोग को दी जाती थी। और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि शूद्र के लिए शिक्षा की कोई भी व्यवस्था नहीं की गई थी उस टाइम पे। बात करें अगर शिक्षा की, तो सभी प्रकार की शिक्षा मतलब लौकिक और अलौकिक, मतलब होता है जो हमें दिखता है और जो हमें नहीं दिखता है, अलौकिक मतलब उन सभी की शिक्षा इसमें दी जाती थी। शिक्षण विधि की बात करें तो शिक्षण विधि वैदिक काल में मौखिक थी। श्रवण करना, मनन करना, निधिध्यासन करना, शास्त्रार्थ करना, सब शिक्षा इस टाइम शिक्षण विधि जो थी वो मौखिक रूप में थी। बात करें अगर शिक्षक की, तो शिक्षक को उस टाइम पे वैदिक काल में गुरु या फिर पिता तुल्य माना जाता था और छात्र को अंतेवासी या फिर शिष्य कहा जाता था। ये अंतेवासी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। अंतेवासी मतलब होता है शिष्य। ये तो हो गया वैदिक कालीन शिक्षा के बारे में। बात करें अगर बौद्ध काल की शिक्षा के बारे में, तो बौद्ध काल में शिक्षा संस्कार भी दो थे, प्रवज्जा संस्कार और उपसंपदा संस्कार। तो प्रवज्जा संस्कार जो था ये छः से आठ वर्ष तक की आयु में शुरू होता था और उपसंपदा संस्कार जो था ये उच्च शिक्षा दी जाती थी।
और शिक्षा की बात करें तो इसमें सर्वांगीण विकास के लिए भौतिक और अभौतिक की शिक्षा दी जाती थी, मतलब इसमें सर्वांगीण विकास की शिक्षा दी जाती थी। बात करें अगर शिक्षण विधि की तो भाषण हो गया, प्रश्नोत्तर हो गया और तर्क, मतलब बौद्ध का ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तर्क जो है ये सिर्फ बौद्ध काल में था, वैदिक काल में भी नहीं था और मुस्लिम काल में भी नहीं था। लेकिन तर्क की शिक्षा, प्रश्नोत्तर और भाषण की शिक्षा किसमें थी? बौद्ध काल में थी। इसमें शिक्षक जो है इसको भिक्षु या फिर प्रकाश पुंज कहा जाता था। शिक्षक जो था ये या तो भिक्षुक होता था, मतलब वो भिक्षा मांग के अपना काम चलाता था और वो दिन भर में उतना ही भिक्षा मांग माँगता था जिससे कि उसकी आवश्यकताएँ पूर्ति हो जाए। और शिक्षक को जो है इसमें प्रकाश पुंज भी कहा जाता था। छात्र की बात करें तो छात्र को श्रावक या फिर श्रमण कहा जाता था। छात्र को श्रावक या फिर श्रमण कहा जाता था। छात्र को क्या कहा जाता था? तो श्रावक या फिर श्रमक, श्रमण। तो ये हो गए वैदिक कालीन और बौद्धकालीन की शिक्षा के बारे में। बात करें अगर मुस्लिम काल की तो देखिए अभी मैंने आपको पीछे बताया था कि वैदिक कालीन शिक्षा जो थी वो रटने पर बल देती थी, लेकिन बौद्धकालीन शिक्षा जो थी वो तर्क पे था, प्रश्नोत्तर पे था। और मुस्लिम कालीन शिक्षा भी जो है ये भी जो है ये रटने पर ही बल देती थी। इसमें शिक्षा संस्कार की बात करें तो इसमें बिस्मिल्लाह संस्कार जो दिया जाता था वो चा बच्चे जो है वो चार वर्ष चार माह और चार दिन के हो जाने के बाद हो जाते थे, तब उन्हें बिस्मिल्लाह संस्कार दी जाती थी। इसमें मकतब और मदरसे होते थे। मकतब मत मकतब में प्राथमिक शिक्षा दी जाती थी और मदरसे में उच्च शिक्षा दी जाती थी। बात करें अगर शिक्षा की तो धार्मिक एवं सांसारिक शिक्षा इसमें दी जाती थी। शिक्षण विधि की बात करें तो इसमें स्वाध्याय मौखिक शिक्षा शिक्षण विधि अपनाई जाती थी। शिक्षक को इसमें मौलवी या फिर उस्ताद भी कहा जाता था और छात्र को शा शागिर्द कहा जाता था। तो और एक चीज़, वैदिक कालीन और मुस्लिम काल जो है ये रटने पर बल देती थी, लेकिन बौद्धकालीन शिक्षा जो थी ये तर्क पर बल देती थी। तो फ्रेंड्स ये हो गए प्राचीन काल की शिक्षा के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।